मेरी कुछ सब्सक्राइबर है जिनके लगातार इस चीज़ को लेकर कमेंट्स आ रहे हैं कि हम नमक से कैसे जान सकते हैं। कहने का मतलब ओवरऑल वो इस तरह के डाउट्स को रख रही हैं कि वो मॉर्निंग के यूरिन से उसके अंदर अपने नमक को डालकर वो जानना चाहते हैं कि बेबी गर्ल होगा या फिर बेबी बॉय होगा। तो नमक का यूरिन टेस्ट करने से और बेबी बॉय का या फिर गर्ल का क्या कनेक्शन होता है, आपके सारे डाउट को मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगी। इस वीडियो के अंदर लाइव एक्सपेरिमेंट किया जाएगा जिससे आपके सारे आपके कंफर्मेशन मिल जाएंगे, आपके सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। साथ ही साथ ये बताया जाएगा कि नमक से टेस्ट करने पे आप कितना परसेंट इस पे भरोसा कर सकती हैं। जैसे बहुत सारी महिलाओं ने इस पे भरोसा करके इस टेस्ट को किया और मुझ तक अपने बात को पहुंचाने की कोशिश की है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज welcome, मैं हूं श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है प्राइम मॉम चैनल में। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। यहाँ हम सबसे पहले जानते हैं कि नमक नमक से हम कैसे पता कर सकते हैं। सबसे पहला आपको स्टेप ये लेना होगा एक्सपेरिमेंट के लिए, मॉर्निंग के यूरिन को आप एक ग्लास के अंदर कलेक्ट कीजिए और उसमें आप एक चम्मच जो नमक होता है वो डालकर पाँच मिनट तक उसे सॉल्यूशन बनाइए, यानी कि उसे घोलिए और उसको छोड़ दीजिए। साथ ही साथ आपको क्या करना है, एक ऐसे पर्सन का यूरिन लेना है जो प्रेग्नेंट नहीं है। वैसे महिला का आप यूरिन लीजिए, उसमें भी नमक डालकर पाँच मिनट तक घोल के आप दोनों को छोड़ दीजिए और पाँच मिनट के लिए आप वहाँ से हट जाइए। फिर बाद आप पाँच मिनट बाद चेक कीजिएगा तो आपको ये पता चलेगा कि जो दोनों ही सॉल्यूशन है दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आ रहा है। फ़र्क क्या नज़र आ रहा है, अगर पहले सॉल्यूशन की बात करें तो उसके अंदर जो नमक है वो पूरी तरीके से घुल चुका है और दूसरे सॉल्यूशन यानी कि जो प्रेग्नेंट लेडी का जो यूरिन वाला सॉल्यूशन है उसको देखा जाए तो उसमें नमक पूरी तरीके से नहीं घुला है और उसके ऊपर जो झाग और बुलबुले आ रहे हैं। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों आ रहा है? कंफर्मेशन के तौर पे कि इस तरह के झाग और बुलबुले आते हैं तो इसका डायरेक्ट जो कनेक्शन होता है वो बेबी बॉय से होता है। तो हम यहाँ सबसे पहले ये जानेंगे कि इसमें सच क्या है। आखिर जो प्रेग्नेंट लेडी का जो यूरिन है उसमें झाग और बुलबुले आ रहा है जिसका डायरेक्ट बेबी बॉय से कनेक्शन बताया जाता है। देखिए इसमें सच ये है कि जैसे ही आप प्रेग्नेंट होते हो, यहाँ पे मैं एक साइंटिफिक रीज़न की बात कर रही हूँ, प्रेग्नेंट होते के साथ ही सबसे पहले कि आपके शरीर में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस हो जाते हैं। जो आपका यूरिन होता है वो हल्का डार्क तरह का हो जाता है और जो प्रेग्नेंट लेडी होती हैं वो मोस्टली खाना पसंद करती हैं, जैसे कि स्पाइसी फूड खाना पसंद करती हैं और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उनके बॉडी में बहुत सारा पानी की ज़रूरत होती है। वो चार से पाँच लीटर तक पानी कम नहीं पी पाती है, जिस केस में उनका यूरिन डार्क हो जाता है और वो एसिडिक फॉर्म में हो जाता है, उसका जो पीएच लेवल होता है वो ऊपर बढ़ जाता है। जिस केस में क्या होता है कि जैसे ही आप नमक डाल के उसे घोलते हो तो उसमें कोई झाग बुलबुले आ जाते हैं और नमक का सॉल्यूशन जो होता है वो पूरी तरीके से नहीं घुलता है। तो यही इसका सटीक कारण है।
अब यहाँ पे मैं एक चीज़ बता दूँ, इस वीडियो को देख के कोई भी गलत मतलब नहीं निकालिए, क्योंकि मेरी कुछ सब्सक्राइबर थी जिनके बहुत सारे डाउट थे इस चीज़ को लेकर, उन्हें समझ नहीं आ रहा था क्या है, कैसे है, उन्हें क्या करना है क्या नहीं। उन्हीं सारे डाउट को मैंने इस वीडियो में क्लियर किया। तो चलिए गाइज, मिलती हूँ मैं आप सबसे अगली वीडियो में। और जाने से पहले एक चीज़ कहना चाहूँगी, चाहे बेटा हो या बेटी हो, दोनों को आप समान प्यार और अधिकार दीजिए। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।